हमारे डेली यूज के इतने सारे gadgets हैं ना, जैसे कि ये रिमोट कंट्रोल हर घर में यूज होता है, या फिर ये बीपी मशीन आजकल मैक्सिमम घरों में ये यूज हो रही है, या फिर इस तरह के टॉयज जिनमें यूज होती है batteries. मैंने अपनी इस वॉल क्लॉक की बैटरी ना पिछले एक साल से चेंज नहीं करी, या फिर मैं अपने इस वायरलेस कीबोर्ड की बात करूं तो ये भी एक साल से चल रहा है, और मेरा ये रिमोट कंट्रोल पिछले डेढ़ साल में मैंने इसकी बैटरी अभी तक चेंज नहीं करी और इसकी अब बैटरी चेंज करने की बारी आई है। ये बीपी मशीन पहले नॉर्मल बैटरी जब मैं यूज करता था तो सिर्फ तीन महीने चलती थी, अब पांच महीने तक का बैकअप दे देती है। तो ये है मेरा रिव्यू ड्यूरासेल की एल्कलाइन batteries के ऊपर में, क्योंकि मैं इन batteries को पर्सनली यूज करता हूं हर गैजेट में ऑलमोस्ट। स्वागत है BR Tech Films में। Amazing टेक देखने के लिए चैनल को subscribe करना मत भूलना। जो नॉर्मल सस्ती वाली batteries होती है ना, वो होती है कार्बन Zinc batteries, और ड्यूरासेल की batteries हैं Alkaline batteries. अब दोनों में डिफरेंस क्या है, इनमें जो इलेक्ट्रोलाइट यूज होता है ना कार्बन Zinc batteries में, वो यूज करते हैं एसिडिक अमोनियम क्लोराइड, जबकि Alkaline batteries के अंदर में बेसिक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड यूज होता है। Alkaline batteries जो होती हैं ये आपकी लार्जर कैपेसिटी के साथ में आती हैं और ये अडेप्ट कर लेती हैं हाई करंट डिस्चार्ज को भी। तो लॉन्ग टर्म यूजेस के लिए Alkaline batteries जो है ज्यादा बढ़िया रहती हैं। अब यहाँ पे ड्यूरासेल की बैटरी जो है वो बाईस रुपए की आती है, इसमें डबल ए या फिर ट्रिपल ए आप कोई सी भी ले सकते हैं। मैं तो पूरी पूरी मंगाता हूँ क्योंकि मैं काफी सारे gadgets के रिव्यू करता हूँ और ये batteries मेरे काम में आ जाती हैं। तो यहाँ पे कॉस्ट इफेक्टिव भी पड़ जाती हैं, क्योंकि जो नॉर्मल Zinc batteries होती है ना वो कहीं ना कहीं अट्ठारह उन्नीस रुपए की आती हैं और ये बाईस रुपए में आपको मिल जाती है। तो दो तीन रुपए का फर्क जरूर पड़ता है, लेकिन वहीं पे आपको जो है लॉन्ग बैटरी लाइफ भी तो मिल जाती है। और ड्यूरासेल के ऊपर मेंशन है टू एक्स Long Lasting, और जो लोग ड्यूरासेल यूज करते हैं, जो कि बहुत सारे लोग यूज करते हैं, उनको मालूम है कि ड्यूरासेल की बैटरी परफॉर्मेंस कैसी है। अब ड्यूरासेल ने यहाँ पे ये भी क्लेम कर रखा है कि यहाँ पे एक साल तक गारंटीड आपके रिमोट में तो ये batteries चल जाती हैं। मेरे रिमोट में तो डेढ़ साल चली क्योंकि मेरा यूजेज कम है। अगर आपका यूजेज बहुत ज्यादा हैवी है तो थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है। कुछ चीजें काफी अच्छी हैं। वैसे ड्यूरासेल जो है सिक्सटी इयर्स पुराना ब्रांड है, दस साल आप इस बैटरी को स्टोर कर सकते हैं, तो शेल्फ लाइफ इसकी दस साल है। लीकेज प्रिवेंशन मिल जाती है, ईजी टू डिस्पोज होता है, फटने वटने का टेंशन नहीं रहता है। एवरीडे gadgets के लिए डेफिनेटली रिकमेंडेड है। अब यहीं पे मेरा ये साउंड बार का रिमोट है, इसमें मेरे को याद भी नहीं मैंने बैटरी कब डाली थी, तो मेरे चैनल पे इसका जब रिव्यू आया था ना उस समय मैंने इसमें batteries डाल दी थी। कम यूज होता है, अभी तक batteries काम कर रही हैं। तो जैसे इस पे मेंशन है टू एक्स Long Lasting, तो हाँ भैया इतना ये batteries काम करती हैं, लॉन्ग टर्म तक बढ़िया परफॉर्म करती हैं और शेल्फ लाइफ भी इनकी अच्छी है। मैं डेली यूज के gadgets में यही batteries यूज करता हूँ, आप कौन सी यूज करते हैं? और अगर आपको ये ड्यूरासेल की batteries लेनी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां से आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। बाकी मार्केट में तो ये ईजिली अवेलेबल हो ही जाती है।